9 बज़ने वाले हैं, वक्त हो गया है आपके फेवरिट मॉर्निंग प्राइम टाइम शोर, 9 बज़ गये का आपके साथ हुए निहा बात हम और साथ है आपको दिखाएंगे जबलपूर की एक लाइव तस्वीर कैसे पुलिस ने नाट की अंदाज में रेम टेसिवर की काला बाजारी करने वाले वांटेड आरोपी को धर दबोचा लेकिन शुरुआत करेंगे यस तूफान के खत्रे की मौसर विभाग के मताबिक तूफान कल उडिशा के तट से टकराने वाला है इसका ट्रेलर उडिशा में दिखने लगा है। उडिशा के पारा ग्रीप में रुक रुक कर इस वक्त बारिश हो रही है तूफान आने से पहले उडिशा सरकार में इसे निपटने के उपाई भी तेज कर दिये हैं। खत्रे वाले इलाकों से लोगों को बाहर निकाला जा रहा है। मौसर विभाग के मताबिक तूफान 155 से 165 किलोमेटर प्रती घंटे की रफ्तार से आएगा और इससे सबसे अधित्तम रफ्तार 185 किलोमेटर प्रती घंटे की होगी। यह उत्री उडिशा में बाला सौर के प पास्टक राइग। यह तूफान से पहले की शांती है। उपर से समंदर शांत दिख रहा है लेकिन बड़ी हल चल आने वाली है। अरब सागर में ताउते तूफान को गुजरे अभी कुछी दिन बीते हैं और अब बंगाल की खाड़ी में यास नाम के बवंडर की एंट्री हो रही है। आशंका है कि बंगाल की खाड़ी में उठा हवा का बवंडर अगले 24 घंटों में गंभीर साइक्लोन में बदल जाएगा। इस तूफान के 26 तारिक को किसी भी वक्त पश्चिम मंगाल और उडिसा के तट से टकराने की आशंका है। उडिसा के भद्रक, केंदरपाडा, जाजपूर, जगत सिंगपूर और मयूर भंज तूफान से सबसे ज़्यादा प्रभावित हो सकते हैं। पश्चम मंगाल के मेदवीपूर, दक्षन 24 परगना, हावडा, हुगली और उत्तर 24 परगना में असर देखा जाएगा। इसका असर आंधप्रदेश, पुडुक्चेरी और तमिलाडू के तटों पर भी दिखेगा। इस तूफान की वज़े से जारखंट, 36 गड़, बिहार के साथ-साथ, अंडमान और निकोबार, दूइप सम्हिव में भारी बारिश हो सकती है। तूफान के दोरां 100 किलोमीटर से भी ज्यादा की रफ्तार से हवाएं चल सकती है। हाला कि वज्ञानिकों ने इसके 155 से 165 किलोमीटर की रफ्तार पकड़ने का अंदेशा भी जताया है। इस साइकलोन का असर 25 मई से ही पश्चिम मंगाल के तटी इलाकों में दिखने लग जाएगा। इन इलाकों में भारी बारिश शुरू हो जाएगी। ओडिशा और पश्चिम मंगाल तट पर समुदर में तेज हवाओं के साथ उची लहरे उठेंगी। बंगाल की खाड़ी में बन रहे हवाओं के दवाव से फिल हाल यही आशंका है। ओडिशा के पारदीप से बंगाल के सागर आईलेंड के बीश तूफान तट से तकरा सकता है। इसका सबसे ज़्यादा असर और बंगाल की सीमा पर हो सकता है। तूफान से प्रभावित होने वाली सभी राजसरकारे अलर्ट पर हैं। तट के पास से अबादी को हटाया जा रहा है। इसके साथ ही एंडियारफ ने मोर्चा समाल लिया है। एंडियारफ ने एक सो पचास से ज़्यादा तीमों की तैनाती की है। पचास तीमों को रिजर्व रखा गया है। तूफान की चपेट में आने वाले पेड़ हटाने के लिए 35 तीमें तैनाती है। हवाई मार्क से तीमों को लाया गया है। एरफोर्स के एरक्राफ्ट के माध्यम से एरलिफ्टिंग की गई है। गुहाटी से, तोने से, एवं जामनगल गुजराथ से। ये टीमें पहुचकर उडिसा में ड्यूटी करेंगी। वायुसेना ने NDRF के टीमों को एरलिफ्ट किया है, जो अब कोलकाता, भुवनेश्वर और पोर्ट ब्लेयर समेट दूसरे इलाकों में तैनात की गई है। इसके अलावा भारती वायुसेना के 11 ट्रांसपोर्ट विबान और 24 हेलिकॉप्टर बिलकुल तैयार रखे गए हैं। मौसम विभाग के तूफानी अलट के बाद भारती रेल ने नई दिल्ली से पूरी और भुवनेश्वर जाने वाली काई ट्रेनों को रद कर दिया है। इनमें हावडा यश्वंत पूरे एक्स्प्रेस समेत काई ट्रेन शामिल हैं। पहिप्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी ने वीडियो कांफरेंसिंगे जरीय समीक्षा बैठा की है।